बहुत समय पहले की बात है बाश्या अकबर के दरबार में बीरबल का बोलबाला था बीरबल की चतुराई और सूजबूज ने उन्हें बाश्या का खास बना दिया था इस कारण दरबार में बहुत से ऐसे लोग थे जो बीरबल से जलते थे इन लोगों में बाश्या अकबर के साले सहाब भी थे साले सहाब भीरबल को नीजा दिखाने के लिए कोई भी मौका नहीं छोड़ते थे लेकिन हर बार उन्हें ही मूखी खानी पड़ती थी बेगम का भाई होने की वजह से बाश्या भी कुछ बोल नहीं पाते थे एक दिन भीरबल की गैर मौजूदगी में साले सहाब ने बाश्या अकबर से दिवान पत की मांग कर डाली बाश्या ने साले सहाब की परिक्षा लेनी की सोची उन्होंने साले सहाब से कहा आज मुझे सुबह सुबह महल के पीछे बिल्ली के बच्चों की आवास सुनाई दिये लगता है किसी बिल्ली ने बच्चे दिये हैं जाकर देखकर आओ कि यह बात सच है या नहीं साले साहब भी क्या था कि जट से महल के पीछे गए और वापस आकर बोलते हैं कि आपकी बात सच है महल के पीछे एक बिल्ली ने बच्चों को जन दिया है बाश्चा ने का अच्छा जरा यह बताओ कि बिल्ली ने कितने बच्चों को जन दिया है साले साथ मैं जवाब में कहा यह तो मुझे नहीं पता है मैं अभी पता करके आता हूँ महराज इतना कहकर वो फिर से महल के पीछे गए और वापस आकर कहते हैं महराज बिल्ली पाच बच्चों की मा बनी है बाश्चा अकबर ने पूछा अच्छा जरह यह बताओ कि उन पाच बच्चों में से कितनी मादा है और कितने नर है साले साथ में जवाब में कहा मैंने यह तो देखा ही नहीं मैं अभी देखकर आता हूँ इतना कहकर वो फिर से महल के पीछे जाते हैं और थोड़ी देर के बाद आकर कहते हैं महराज महराज बिल्ली के पाच बच्चों में से तीन नर हैं और दो मादा हैं बाश्शा अक्बर ने अपने साले साहब से फिर से एक सवाल पूछा बिल्ली के नर्ब बच्चे किस रंग के हैं तो सवाल के जवाब में साले साहब ने कहा कि मैं अभी देख कर आता हूँ बाश्शा अक्बर ने कहा रहने दो बैठ जाओ इतने में बीरबल राजदर्बार में पहुच चुके थे बाश्शा ने बीरबल से कहा बीरबल महल के पीछे बिल्ली ने बच्चों को जन्द दिया है जरा जाकर देख कर आओ कि यह बात सही है तो बीरबल ने कहा मैं अभी देख कर आता हूं महराज ऐसा कहकर वह महल के पीछे देखने के लिए चले गए वापस लोट कर आए बीरबल ने बाशाह अकबर को बताया महराज बिल्ली ने बच्चों को जन्द दिया है तो बाशाह ने बीरबल से पूछा बिल्ली कितने बच्चों की मा बनी है तब बीरबल ने तुरंत जवाब दिया महराज पाच बच्चों की बाशाह ने फिर से सवाल किया बिल्ली के बच्चों में से कितनी मादा है और कितने नर है बीरबल ने फिर तुरंत जवाब दिया मह महराज तीन नर और दो मादा हैं बाश्या अकबर ने एक बाफ फिर बीरबल से सवाल किया कि बिल्ली के नर बच्चे किस रंग के हैं बीरबल ने तुरंत जवाब दिया महराज दो नर बच्चों का रंग काला और एक का बदामी हैं अब महराज के पास बैठे अपने साले देखा और पूछा तुम्हारा इस बारे में क्या कहना है तो साले सहाब शर्मंदी की से से जुकाई बैठे रहे और कुछ कह न सके फिर महराज ने बीरबल को उसकी सूजबूज के लिए शाबाशी दी